नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है, यूपी ट्रिपल एस से जुड़े सभी अपडेट लेकर हम आपके सामने उपस्थित होते हैं। उसी बीच जो है एक बहुत बड़ा अपडेट आपके सामने हम लेकर आए हैं, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से बच्चे इंतज़ार कर रहे थे एक भर्ती का, उसी का अपडेट लेकर हम आपके सामने आए हैं। बात कर रहे हैं हम Lower PCS नई भर्ती 2024 के बारे में। ठीक है, मैंने यहाँ लिखा है हो गया खेला, विद्यार्थियों ने दिया धरना, लागू होगा पैट, अब पैट 2023 या 24। इस खबर से पहले, इस खबर से पहले मैं आपको क्या है ये, इससे पहले जो है मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, कुछ बताना चाहता हूँ। उस चीज़ को ज़रा संयम के साथ समझेंगे, पूरा वीडियो आराम से देखेंगे, क्योंकि इसमें जो है आपका क्लियर हो जाएगा क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। ठीक है भैया, तो देखिए मैं अपना अकाउंट खोल लेता हूँ यहाँ से, और पूरे अकाउंट से जो है यहाँ मैं कुछ आपको बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ कुछ चीज़ें। ठीक है भाई, चलो समझो ज़रा एक सेकेंड ज़रा। देखिए भैया, ये वाली भर्ती देख लेना, ये वाली भर्ती देख लेना। मैंने तीन वीक पहले आपको एक बात भर्ती बताई थी, ये वाली, ये वाली देखो यहाँ, ये वाली भर्ती देखो मेरे लाल, इसको देखो, ये ये तीन वीक पहले सोलह हज़ार ये चल गई है, ये तीन वीक पहले ही सोलह हज़ार ये भर्ती चल गई है। और इसमें मैंने आपको जानकारी दी थी, ये सात मिनट की वीडियो थी, इसमें बताया था यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने Lower PCS कुल पद 900 प्लस बिना पैट के भर्ती, आवेदन कब से और सिलेबस। जब ये वाली जानकारी जब मिली आपको, आपको नहीं सभी लोगों को जब ये जानकारी मिली, ठीक है, तो आयोग ने इस समय पर ये क्लैरिफाई किया था कि हम जो है इस भर्ती को, हम इस भर्ती को जो है, इस भर्ती को जो है Lower PCS की भर्ती को, जिसमें कितने पद हैं, 900 पद हैं। कितने पद हैं बेटा? 900 पद हैं। इस भर्ती को जो है हम 900 प्लस पद हैं, कहने का मतलब ये है कि 900 प्लस पद हैं। हम इस भर्ती को जो है 900 प्लस भर्ती वाली को जो है बिना पैट के जो है हम इसे निकालेंगे। और इसमें आयोग ने जो है ना वो लगभग 99.99% श्योर कर दिया इस बात को कि हम इसमें बिना पैट के भर्ती निकालेंगे। ठीक है, इसमें ना आपका पैट 2023 लगेगा और ना ही पैट होने वाला 2024 लगेगा, ये वाली बात कर दी थी। अब क्या हुआ कि विद्यार्थियों ने जो है ना इसी चीज़ को लेकर जो है धरना प्रदर्शन कर दिया, हंगामा कर दिया, इसमें धरना प्रदर्शन कर दिया, हंगामा कर दिया बहुत सारे बच्चों ने। अब ये उन बच्चों ने किया जिन्होंने पैट दे रखा था, जिन बच्चों ने पैट दे रखा था ये कर दिया। अब लागू होगा पैट, इसके ऊपर अभी तक आयोग ने कोई टिप्पणी नहीं की है कि अभी लागू होगा या नहीं होगा, मगर अब मुझे ऐसा लगता है कि विद्यार्थियों के इस धरने को देखकर अब कुछ ना कुछ बदलाव हो सकता है, पैट लागू हो सकता है, लग रहे हैं चांसेस, मगर इसका फाइनल निर्णय जो है वो लगभग 20 जुलाई तक आपका आ जाएगा। 20 जुलाई तक जो है इसका फाइनल निर्णय आ जाएगा कि वाकई में भर्ती पैट से होगी या वाकई में भर्ती बिना पैट के होगी। जबकि इससे पहले शुरू में जो है इस चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर दिया है विभाग ने कि ये भर्ती बिना पैट के ही होनी है।
और देखिए बिना पैट के ही भर्ती होनी भी चाहिए कुछ, परंतु मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि देखिए भर्ती तो होगी कब, संभावित क्या है इसका, इसके बारे में पता हो जाना चाहिए आपको, ठीक है। चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ Lower PCS के बारे में। Lower PCS, चलो डायरेक्ट ऐसा लिख देते हैं, थोड़ा कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है भाई। Lower PCS, PCS ऐसा लिखा हुआ अच्छा लगता, ऐसा लगता है जैसा अधिकारी बन गए, ठीक है। पीसीएस अलग से लगा हुआ होता तो। अब इसमें पदों की संख्या जो बताई जा रही है वो कितनी बताई जा रही है, पदों की संख्या बताई जा रही है 900 प्लस, यानी 920, 970 इतने बताए जा रहे हैं। अब आवेदन जो आएंगे वो कब तक आएंगे, आवेदन, आवेदन जो आएंगे वो कब तक आएंगे, वो आवेदन जो आपके आएंगे वो अगस्त सितंबर, यानी कब तक आएंगे, अगस्त और सितंबर। मगर सितंबर में चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, इसमें देरी भी देखी जा सकती है अगर खेल ये हुआ कि पैट लागू या नहीं, पैट लागू या नहीं, इस पर आगे भी थोड़ी सी देरी देखी जा सकती है। मगर श्योर यह है कि लगभग 99.99% जो है ये पैट से भर्ती नहीं आएगी, पैट इसमें नहीं लगेगा। यहाँ तक की बात यह है, आयोग ने इसको पूरा क्लियर ही मान लीजिए। बस यह है कि नो, इसे ऑफिशियल करना बाकी है। मगर अब उस बीच में क्या करेंगे, उस बीचों में जो है अभ्यर्थियों ने, अभ्यर्थियों ने क्या करा है, उस अभ्यर्थियों ने धरना कर दिया है, ठीक है, धरना प्रदर्शन कर दिया है। अब विभाग जो है इस चीज़ पर जो है ना बड़ा मतलब असमंजस में हो गया है, क्या होने वाला है, आगे क्या होगा, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूँ पैट से फ़ायदे क्या हैं। अगर पैट लागू होता है, पैट से अगर भर्ती आती है तो, और पैट से नहीं आती है तो, मैं इसमें बताने वाला हूँ पैट से नहीं आती है तो समझो अब इस बात को आराम से। पहली बात, अगर पैट से आती है तो क्या होगा समझिए, आवेदन, आवेदन कम पड़ेंगे, कम होंगे, ठीक है। दूसरा, एग्ज़ाम एक होगा, एक एग्ज़ाम होगा। फिर बात करेंगे भर्ती, भर्ती जल्द ही पूरी होगी, ठीक है। कंपटीशन, कंपटीशन कम होगा, कंपटीशन कम होगा। पैट के आने से तो ये है, अगर पैट से भर्ती आती है तो ये फ़ायदे हैं, पैट से अगर भर्ती आती है तो फ़ायदे हैं, आवेदन कम होंगे, ठीक है। एग्ज़ाम एक ही होगा, पहले दो एग्ज़ाम होते थे, प्री और मेन, सबका एक एग्ज़ाम होगा, भर्ती जल्दी पूरी हो जाएगी और कंपटीशन कम हो जाएगा। अगर पैट से भर्ती नहीं आती है, पैट नहीं आता है तो क्या होगा, आवेदकों की संख्या, आवेदनों की संख्या, संख्या अधिक होगी। क्या होगी? अधिक होगी, क्योंकि जो पैट नहीं भी दिया ग्रेजुएशन है वो भी डालेगा। ठीक है, एग्ज़ाम दो होंगे। अगर हम एग्ज़ाम की बात करेंगे तो क्या होंगे? प्री होगा आपका, प्री एग्ज़ाम होगा और दूसरा आपका मेंस एग्ज़ाम होगा आपका। ठीक है, मेंस भी होगा। तीसरा, भर्ती में दो से तीन साल लग सकते हैं, दो से तीन साल भर्ती में लग सकते हैं। कंपटीशन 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 बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा। तो ये हैं आपके उतार चढ़ाव, क्या क्या देखने को लिए मिल सकता है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। पैट से आने के फ़ायदे हो सकते हैं, पैट के ना आने के से क्या नुकसान हो सकते हैं, क्या हो सकता है, दोनों चीज़ें आपको दे दी गई हैं। और यदि ये पैट से आती है, अगर ये यदि पैट से आती है तो कट ऑफ जो रहेगा, अगर पैट से आती है तो पैट से अगर आती है तो कट ऑफ जो रहेगा वो क्या रहेगा, कट ऑफ जो रहेगा वो क्या रहेगा, मैं आपको बताता हूँ। तीस प्लस अंक वाले जो हैं वो सेफ रहेंगे इसके लिए। ठीक है भैया, तीस प्लस, क्योंकि नौ सौ से नौ सौ प्लस अगर वैकेंसी आएंगी तो पचास से साठ गुना बच्चों को, पचास से साठ गुना बच्चों को जो है बुलाया जाएगा। और नौ पंजे पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस से पैंतालीस हज़ार से लेकर साठ हज़ार के बीच बच्चे जो हैं इसमें मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। ठीक है भैया, अगर ये है तो। परंतु आप इस चीज़ को समझिए, आप इस चीज़ को समझिए, ये वाली चीज़ पैट से आएगा तो क्या होने वाला है और पैट से नहीं आएगा तो क्या होने वाला है। तो आप सब बच्चे जो है ना अपनी अपनी राय जोड़ दें, क्या चाहते हो आप पैट से या पैट के बिना। जैसे ही होगा कमेंट्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, उसी आधार पर काम किया जाएगा। अगर पैट से चाहते हो तो फिर उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा, पैट से नहीं चाहते हो तो उसमें फिर आयोग के ऊपर ही छोड़ देना है। ठीक है, आयोग के ऊपर ही छोड़ देना है। ठीक है, तो आप अपनी राय ज़रूर देंगे इसमें। ठीक है, मैं आपको बता चुका हूँ, पैट से आवेदनों की संख्या कम होगी, एग्जाम एक होगा, भर्ती जल्दी पूरी होगी, कंपटीशन कम होगा। पैट के बिना क्या है, आवेदनों की संख्या अधिक होगी, एग्जाम प्री और मेंस में होंगे, भर्ती दो तीन साल लग जाएंगे, कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, अगर पैट से आएगी तो भाई कट ऑफ तीस प्लस रहेगी, नब्बे प्लस, तीस प्लस का मतलब पच्चीस तीस वाले फॉर्म तो सही भर देना, मगर सेफ जो तैयारी अभी से कर सकते हैं वो इतने वाले कर सकते हैं। ठीक है, नब्बे प्लस, नब्बे, नौ सौ प्लस वैकेंसी आ रही है, लगभग पैंतालीस से साठ हज़ार बच्चों को मुख्य परीक्षा में मौका मिल सकता है। ठीक है, और अब तुम्हारे कमेंट्स के ऊपर और आयोग के नोटिस के ऊपर डिक्लेयर हो जाएगा। लगभग पंद्रह से बीस दिन में आपको नोटिस देखने मिल जाएगा इस चीज़ पर कि क्लियर हो ही जाएगा बीस जुलाई तक कि पैट से आ रहा है बिना पैट के। ठीक है, इतने पद आ रहे हैं। पूरी इससे पहली वीडियो भी देख लो, उसमें मैं आपको पूरी डिटेल बता चुका हूँ, सिलेक्शन कैसा होता है, एग्जाम क्या क्या होते हैं, सिलेबस क्या क्या होता है। ठीक है, अभी आपको ये राय देनी है कि पैट्स आनी चाहिए वैकेंसी या नहीं आनी चाहिए। ठीक है, जैसा भी कोई अपडेट होगा हम आपको जरूर बताएंगे। चैनल से जुड़े रहेंगे, जो भी चैनल पर जुड़े हुए नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन ऑन कर लेंगे, क्योंकि आपको यहाँ से मिलती है सभी सटीक और एवं ऑथेंटिक जानकारी। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।